अगर आपको नौकरी चाहिए तो बस एडमिट कार्ड या ज्वाइनिंग लेटर लाइए, हमारे विधायक जी आपको नौकरी दिलाएँगे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री ओमप्रकाश राजभर की सुसपा पार्टी के विधायक bediram की। हाल ही में paperleak और भर्ती घोटाले के मामले में सुसपा विधायक bediram और निषाद पार्टी के भदोही से विधायक विपुल दुबे पर गैर जमानती वारंट जारी हुआ है। ये वारंट न्यायालय ने विधायक समेत एक दर्जन से अधिक लोगों पर जारी किया है, जिसमें सभी आरोपियों को 26 जुलाई को पेश करने का आदेश दिया है। विधायक bediram और विधायक विपुल दुबे के खिलाफ इसी मामले में 26 जुलाई को लखनऊ में गैंगस्टर कोर्ट में आरोप तय होगा। 25 फरवरी 2006 को सुबह सपा विधायक bediram ने अगले दिन होने वाली रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक किया था। इस मामले में एसटीएफ ने आलमबाग के एक मकान पर छापा मारकर bediram और उसके साथियों को प्रश्न पत्र के साथ रंगे हाथों गिरफ्तार किया था। एसटीएफ को कई वाहनों और भर्ती प्रक्रिया में शामिल अभ्यर्थियों के मूल प्रमाण पत्र भी मिले थे। एसटीएफ ने थाना कृष्णानगर में गैंगस्टर एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करवाया था। कुल 19 आरोपियों के विरुद्ध आरोप पत्र दाखिल किया गया। मामला पुराना होने के कारण अदालत ने आरोपियों की हाजिरी माफी प्रार्थना पत्र को खारिज कर दिया था। अब अदालत ने एक बार फिर से विधायक bediram समेत 19 लोगों पर गैर जमानती वारंट जारी किया है और सभी आरोपियों को 26 जुलाई को पेश होने का आदेश दिया है। विधायक bediram पर पहले भी कई बार paperleak के मामलों में मुकदमे दर्ज हो चुके हैं। bediram मूल रूप से आजमगढ़ के रहने वाले हैं और उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश के करीबी माने जाते हैं। सरकार जहां नकल के खिलाफ कानून लाना चाहती है, वहीं उनके सहयोगी दल के नेता paperleak कराने में लगे हुए हैं। अब देखना है कि आगे क्या कार्रवाई होती है। उत्तर प्रदेश में पिछले 10 सालों में एक दर्जन से अधिक paperleak हो चुके हैं, जिसमें यूपीटीईटी, बीएड, संयुक्त प्रवेश परीक्षा, नीट यूजी जैसी परीक्षाएं शामिल हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा 2024 में हुए कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के paperleak से 50 लाख से अधिक आवेदक प्रभावित हुए। यूपी सरकार paperleak रोकने में कब कामयाब होगी, इसका भरोसा नहीं किया जा सकता, लेकिन सरकार के नियमों को नकल माफिया नकार देते हैं और पूरे प्रदेश में लगातार paperleak होते रहते हैं। इस कारण बेरोजगारी और महंगाई जैसी समस्याएं आती हैं। इसे रोकने के लिए सरकार को सख्त कदम उठाने होंगे। उत्तर प्रदेश में paperleak की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। इसका सीधा असर युवाओं की जिंदगी पर पड़ रहा है। हर साल लाखों उम्मीदवार सरकारी नौकरी के लिए परीक्षा देते हैं, लेकिन paperleak होने की वजह से उनकी मेहनत पर पानी फिर जाता है। सरकार को इस दिशा में कड़ी कार्रवाई करनी होगी ताकि ऐसी घटनाओं को रोका जा सके और युवाओं का भविष्य सुरक्षित हो सके। paperleak माफियाओं पर सख्त से सख्त कार्रवाई करनी होगी कि इस तरह के घोटालों को जड़ से खत्म किया जा सके। अगर सरकार सच में युवाओं के भविष्य को लेकर गंभीर है तो उन्हें नकल माफियाओं के खिलाफ कड़ी से कड़ी सजा का प्रावधान करना होगा। साथ ही परीक्षा प्रणाली को और अधिक सुरक्षित और पारदर्शी बनाना होगा ताकि किसी भी तरह की धांधली की गुंजाइश ना रहे। छात्रों और उनके अभिभावकों को भी जागरूक करना होगा और इस तरह की गतिविधियों की तुरंत रिपोर्ट करनी होगी ताकि दोषियों को सजा मिल सके।